चलिए स्टूडेंट्स फिर से शुरू करते हैं हम वोकैब के कुछ वर्ड्स आपके एग्ज़ाम में मिलेंगे आपको। वोकैब डोज की जैसे हमने आपको बताया क्लास चल रही है, तो इसमें वो वर्ड्स जो आपके हाई साउंडिंग वर्ड्स एग्ज़ाम में आते हैं वो हम आपको बता रहे हैं। अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं जितने हैं, ये वर्ड्स इंग्लिश अगर जिसमें आती है जहाँ भी, तो सिनोनिम, एंटोनिम और के रूप में आपके और वन वर्ड, मतलब इतना वैरायटी है इस वर्ड्स में, कई नाम से हम इनको जानते हैं, लेकिन सीधा बात है हमको वर्ड सीखना है, ठीक है। तो वो कैब डोज के नाम से जो चला रहे हैं सीरीज को देखिए, इसमें आपको बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम में। तो चलिए हम शुरू करेंगे। वर्ड्स है अगला नेक्स्ट, जो वोकैब के जितने सीरीज चल रहे हैं पार्ट वन पार्ट टू, उनको ज़रूर देखिए और उनके आगे के वर्ड हम आपको बता रहे हैं, मिस मत करिए, वर्ड्स इंपॉर्टेंट है। पेंसिव, पेंसिव का सिनोनिम, ये सारे आप हम सिनोनिम हैं इसमें दिए गए हैं, ठीक है। तो ये सिनोनिम हैं, आपको बताना है पेंसिव का सिनोनिम कौन सा है। देखिए पेंसिव का मतलब क्या होता है कि गंभीर विचार में डूबे रहना, विचारशील होना, विचारमग्न होना, ठीक है। ही हैड पेंसिव थॉट्स, मतलब विचारों में उसके विचार ऐसे थे कि डूबा हुआ था उसमें। ही वॉज पेंसिव, अगर मान लो हम कैसे हैं तो विचारों में डूबे रहना, किसी उलझन में उलझे रहना। इसका सिनोनिम की अगर हम बात करें तो कंटेम्पलेटिव हो जाएगा। कंटेम्पलेटिव माने भी होगा विचार में मग्न, ठीक है, कंटेम्पलेटिव। अब पेंसिव ना याद हो तो आप इसको टेक्निक जो याद कर सकते हैं, वो पेन से लिखकर विचारों में डूबा रहता है, पेन से लिखकर विचारों में डूबा रहता है। इस तरह से कुछ शॉर्ट ट्रिक इस तरह बना लेंगे तो ये लॉन्ग टाइम आपको याद रहेंगे, ठीक है। पेन से लिख के विचारों में डूबे रहता है। चलिए नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है नार्सिसिज्म। नार्सिसिज्म का क्या अर्थ है? नार्सिसिज्म हाई साउंडिंग वर्ड है, ये हमने बताया सारे सिनोनिम दिए हुए हैं, तो नार्सिसिज्म का आपको बताना है सिनोनिम शब्द क्या है, ठीक। सिनोनिम की सीरीज चल रही है, तो नार्सिसिज्म को अगर हम बोलें तो इसको कहेंगे सेल्फ एडमिरेशन, स्वयं की प्रशंसा करना, स्वयं के बारे में बखान करना। अब हिंदी में इसके बाद अगर हम कहें नार्सिसिज्म को को क्या कहते हैं मुहावरे के रूप में, तो आप कह सकते हैं अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, हाँ? अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना मतलब अपनी तारीफ खुद करना, बहुत अहंकार में, अहंकार के रूप में इसको आप शब्द कह सकते हैं। स्वयं की प्रशंसा, आत्म प्रशंसा, आत्म अहंकार, ठीक है, नार्सिसिज्म। हम्म।
नार्सिसिज्म ना याद हो तो उसके लिए टेक्निक बना सकते हैं। हर नर अपनी अपने अपने मियाँ मुँह मियाँ बिट्ठू बनता है। हर नर नार्सिसिज्म से को जोड़ सकते हैं ऐसे आप। हर नर अपने आप को महान समझता है, अपने आप को अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनता है। वैसे भी आज के समय में देखते नहीं है कि सो व्यक्ति अपने आत्म केंद्रित हो गया है हर व्यक्ति, ठीक है। नर से आप इस तरह से रिलेट कर सकते हैं, याद करने की टेक्निक के रूप में बता रहे हैं आपको, ठीक है। नार्सिसिज्म मतलब स्वयं में केंद्रित होना, आप स्वयं प्रशंसा करना, अहंकार से भरा होना अंदर, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, हमने आपको बताया। हम्म? चलिए बार बार देखिए वीडियो तो आपको क्लियर होंगे वर्ड्स, याद हो जाएंगे, ठीक है। गोयल लिखा है, गोल नहीं है, ध्यान से देखिएगा, स्पेलिंग जी गोल का जी ओ ए एल होता है, गोल, ठीक है। और यह है गोयल, गायल, गायल है एक्चुअली में गायल। तो गायल का क्या अर्थ हो जाएगा, इसको कहेंगे हम जेल। जेल को कई वर्ड्स होते हैं, प्रिजन होता है, ठीक, प्रिजन होता है, इसका मतलब भी जेल, जेल होता है, मालूम होगा आपको, प्रिजन है। और जेल को जेल भी कहते हैं, ठीक। और ये वर्ड है गायल, गायल, ये आपको नया वर्ड मिल गया। हम्म, वो घायल था इसलिए गोयल में चला गया, घायल गोयल, तो गोयल से आप कह सकते हैं इसको जेल, जेल के लिए प्रयोग कर सकते हैं आप, ठीक। चलिए अगला वर्ड, अगला वर्ड क्या कह रहा है, लोदिंग होगा। लोदिंग क्या होगा, लोदिंग को देखेंगे क्या है लोदिंग, आप बताइए इसमें से अगर ये वर्ड आ जाता लोदिंग तो आप क्या लगाते इसका, लोदिंग, तो आपका सही ऑप्शन होता हेट्रेड, फुल ऑफ हेट्रेड, घृणा की भावना से भरा हुआ, फुल ऑफ हेट्रेड, ये चीज़ है हेट्रेड, नफरत की घृणा की भावना से भरा होना के लिए आएगा लोदिंग, लोदिंग, ठीक है, L O A T H I N G, loathing. अगला क्या है, अगला इजी है, नोशन। नोशन, नेशन माने तो राष्ट्र होता है, ठीक। नोशन क्या होता है, नोशन माने होता है विचार। क्या होता है नोशन, किसके लिए प्रयोग होगा, नोशन प्रयोग होगा विचार के लिए। आपके नोशन क्या हैं, आपके इसके बारे में आपके क्या विचार है, एक्सप्रेस your notion, अपने विचारों को व्यक्त कीजिए, अपने जो आप जो सोच रहे हैं उसको बताइए, नोशन। चलिए विवाशियस, विवाशियस को बताना है, विवाशियस सिनोनिम इसका बताना है, क्या होगा विवाशियस, तो स्टूडेंट्स पहली बात तो ये कि अब जैसे सिनोनिम बताना है तो आपको उस शब्द का अर्थ पता होना चाहिए, तब तो आप बता पाएंगे, या तो नीचे के शब्द दिए हों उनका अर्थ पता होना चाहिए। तो जितने अच्छे अच्छे वर्ड आप इंग्लिश में याद करेंगे, और कोई शॉर्ट मतलब बचने का उपाय नहीं है, यही है कि अधिक से अधिक आप वर्ड याद करें तभी इंग्लिश का एग्ज़ाम क्रैक होगा। इसमें तो कोई है नहीं, कोई ऑप्शन नहीं है सिर्फ मेहनत के अलावा, ठीक है। अच्छे से आप याद करें वर्ड्स को, ट्रिक के माध्यम से याद करें, बार बार पढ़ के याद करें, लिख के याद करें। विवाशियस का मतलब होता है फुल ऑफ एनर्जी, ठीक, उमंग से भरा हुआ, जोश से भरा हुआ, लाइफ से। अगर हम इसको हिंदी में एक शब्द करें, जीवटता, मतलब ज़िंदगी में जीने के प्रति उत्साह होना। ज़िंदगी स्टूडेंट्स तभी अच्छी बीती जा सकती है जब हमारा जीवन के प्रति प्रेम हो। देखते नहीं है लोग जीवन से हार मान लेते हैं, जीने की इच्छा ही नहीं रह जाती है। तो विवाश विवाशियस का मतलब क्या हो जाएगा? फुल ऑफ एनर्जी, जीवन में जीने की इच्छा होना, आगे बढ़ने की इच्छा होना, ठीक है, विवाशियस बोलेंगे उसको। तो हमने आपको बता दिया एनर्जेटिक। विव माने लाइफ होता है, V I V, V I V A root word है, ये जो होता है लाइफ के लिए। हम्म। चलिए अगला देखेंगे विवाशियस के बाद क्या है, फॉरबीरेंस। फॉरबीरेंस का क्या हो जाएगा? फॉरबीरेंस, फॉरबीरेंस को आप अगर लिखना हो तो आप कह सकते हैं, आपने पेशेंस सुना हो ना, ये है सिनोनिम। फॉरबीरेंस माने पेशेंस। मेहनत ही स्टूडेंट्स जीवन में सब कुछ नहीं है, मेहनत के साथ और चीज़ें होती हैं। क्या? धैर्य होता है। आप में धैर्य नहीं है तो फिर मेहनत नहीं कामयाब करे करेगी, क्योंकि आप जल्दी से जल्दी रिजल्ट चाहते हैं, और रिजल्ट कब मिलेगा? समय से मिलेगा। इसको लिए आपको धैर्य रखना पड़ेगा। जैसे क्वेश्चन कोई पढ़ना है, करना है, इसको थोड़ा धैर्यपूर्वक पढ़िए, थोड़ा समय लेके, है ना, इतना ज़्यादा भी समय नहीं, लेकिन तो वही है, फोरबीरेंस बहुत ज़रूरी है, पेशेंस बहुत ज़रूरी है, किसी को सुनना बहुत ज़रूरी है, किसी चीज़ को समझना, फोरबीरेंस। तो फोरबीरेंस का हमने आपको बताया सहनशील, पेशेंस, सहनशीलता होना, ठीक है, सहनशीलता, फोरबीरेंस, सहनशीलता। अब ना याद हो तो ट्रिक के रूप में याद कर ले इसको। बियर में बहुत पेशेंस होता है, बियर है, आप बियर भालू से कह सकते हैं या बियर पीने वाली जो होती है उससे आप कह सकते, उसको रिलेट कर सकते हैं। रिलेट करने के लिए बता रहे हैं कि लॉन्ग टाइम आपके दिमाग में रहें कि बियर पीने वालों के बहुत धैर्य होता है, लाइन में लगते हैं, लाइन में लग के बियर लेते हैं, ठीक, इस तरह से आप कह सकते हैं बियर पीने वालों को उत्साह होता है, धैर्य होता है उनमें, तो धैर्यपूर्वक लाइन में लग के वहाँ गड़बड़ी नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, बियर से रिलेट कर लीजिए, फोर बियरेंस, उनमें धैर्य होता है। अच्छा, अगला क्या है वर्ड? अगला है बिक्वीथ। बिक्वीथ का मतलब क्या हो जाएगा? बिक्वीथ का एक्चुअली मन मतलब होता है वसीयत। क्या होता है? वसीयत। अब वसीयत देना, हम्म? तो इसका अगर सिनोनिम बात करें तो इसमें सिंपल आ जाएगा, गिव हो जाएगा, है ना। ही बिक्वीथेड मतलब उसने वसीयत दे दिया, वसीयत कर दिया। तो इसमें सिनोनिम की बात करें तो गिव सबसे बेस्ट है इसमें। B E Q U E A T H वसीयत हो जाएगा, इंपॉर्टेंट वर्ड है। अगला है नॉन चलेंट। नॉन चलेंट का क्या हो जाएगा? सिनोनिम, सब सिनोनिम है बताने हैं आपको। नॉन चलेंट इसका हो जाएगा कैजुअल। अगला एनेक्सचर बताइए, एनेक्सचर का क्या होगा? एनेक्सचर का मतलब होता है कि अटैचमेंट, जैसे एल आई सी पॉलिसी लिया आपने या कोई चीज़ लिया, कोई भी सामान लिया जैसे, तो उसके साथ एनेक्सचर होता है। मोबाइल लिया, एनेक्सचर मतलब उसके साथ जुड़ा हुआ और क्या चीज़ है। अब जैसे मोबाइल लिया तो उसका एनेक्सचर मिला, उसके साथ जुड़ी हुई चीज़, एक पे पन्ना मिलता है ना, उस पर सब इंस्ट्रक्शन मिलते हैं, मैनुअल कैसे उसको यूज़ करना है, तो एनेक्सचर आप कह सकते हैं। उस चीज़ से जुड़ी हुई और चीज़ें, तो जुड़ी हुई क्या होगा? अटैचमेंट। एनेक्सचर मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे। अगला है इरांड, देखिए इरांड है अगला, E double R A N D. Errand क्या है? इरांड का मतलब होता है कोई संदेश, ठीक, गॉड्स मैसेज कह सकते हैं आप। तो इसमें ईरान का के लिए क्या होगा? टास्क हो जाएगा, कार्य, ईश्वर का कार्य, ईश्वर का मैसेज, इस तरह से ईरान को यूज़ करते हैं हम। ईरान भी इम्पोर्टेंट है। और पेन स्टेकिंग ये है, काफ़ी बार आता है पेन स्टेकिंग, पेन से मतलब है इसका, तो इसमें क्या होगा? इसका होगा थ्रू एंड रिगोरस, कठिन राहों से भरा हुआ, पूरा एंड रिगोरस लिखा है, पूरा आया नहीं इसमें, कठिन राहों से भरा हुआ, ठीक है। अगला सब्सटेंशियल, सब्सटेंशियल का मतलब आया है एग्जाम में, सब्सटेंशियल, सब्सटेंशियल अमाउंट, तो सब्सटेंशियल का मतलब होता है इम्पोर्टेंट, महत्वपूर्ण, सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट हो जाएगा। Substantial, he gave substantial part of his salary, इसका मतलब क्या, उसने अपनी सैलरी का एक महत्वपूर्ण भाग जितना हो सकता था उसने दिया, तो सब्सटेंशियल मीन्स महत्वपूर्ण, ए पार्ट ऑफ, ये हो जाएगा।
नोट कर लीजिएगा सब्सटेंशियल। जो आपको स्टूडेंट्स वर्ड्स अच्छे लगे, इसमें सभी अच्छे वर्ड्स दिए हुए हैं, ठीक है। जैसे तो जो अच्छे लगे का मतलब है कि जो आपको ना आते हों वो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। वर्ड्स तो सभी अच्छे हैं इसमें, एक दो वर्ड्स हैं जो ज़्यादा एग्जाम में नहीं पूछे जाते, बाकी हमने वही वर्ड्स लिए हैं। और क्या सब्सटेंशियल का मतलब इंपॉर्टेंट हो जाएगा, सिग्निफिकेंट। और क्या है दूसरा, अगला है इंडोलेंट, बहुत आएगा एग्जाम में, मिल जाएगा स्टूडेंट्स, एग्जाम में आता है इंडोलेंट। इंडोलेंट है बहुत, वो स्लोथ है। स्लोथ का मतलब आप जानते हैं ना, मालूम हो नोट कर लें, ये बहुत पूछा जाता है। ये है आपका चक्र, समझ गए आप, नहीं समझे? लेजी, लेजी बोलेंगे बहुत सुस्त, बहुत आलसी, बहुत धीमा, अपने काम में इनएक्टिव, इसको कहेंगे आप इंडोलेंट। इंडोलेंट बहुत स्लोथ है, बहुत ढीला है, ठीक है। हाँ, वो अब डोले से आप समझ लीजिए, इंडोलेंट को याद करने के लिए थोड़ा ट्रिक भी बना लीजिए। ऐसे डोले सोले होते हैं ना लोग के जो जिम जाते हैं, तो इंडोलेंट डोले नहीं है, डोले नहीं है तो क्यों नहीं है, क्योंकि वो बहुत ढीला है, बहुत निष्क्रिय है। इंडोलेंट, इंडोलेंट का मतलब बताया हमने आपको, आलसी होना, आल, आलस, ढीलापन होना, निष्क्रिय, आलसी, ढीला, हम्म, लेजी, ये सब अर्थ है। चलिए नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है इंडोलेंट। अगला आपको मालूम होगा तो कोई बात नहीं है। अगला है वेहीमेंटली। वेहीमेंटली बताना है आपको। वेहीमेंटली कैसे बताएंगे? वेहीमेंटली का मतलब बहुत फोर्सफुली, शक्ति के साथ। His speech was vehemently, उसने बहुत शक्ति के साथ अपने भाषण दिया, बहुत फोर्स के साथ दिया, बहुत जोरदार दिया। हाँ, वेहीमेंट का मतलब ये होता बहुत जोरदार, बहुत शक्ति के साथ, शक्ति से भरा हुआ, ठीक। फोर्सफुली, वेहीमेंटली, फोर्सफुली। वेहीमेंटली अच्छा शब्द है, फोर्सफुली के स्थान पर यूज़ कर सकते हैं आप। अगला, अगला है feigned, F E I G N E D. Feigned को क्या बोलेंगे? फाइंड का मतलब होता है रंग रूप बदल लेना, क्या होता, डिसगाइज कर लेना। हमने आपको इसके लिए एक और वर्ड बताया था। चलिए देखेंगे हम पेनरी। पेनरी क्या है? पेन वाला एक वर्ड हमने बताया था, पेंसिव। हाँ, पेंसिव, पेन से वो विचारों में मग्न रहता है। एक और आ गया पेन से वो विचारों में व्यक्त रहता है, अपनी गरीबी के बारे में सोचता है। देखिए दो याद को पेनरी, पेनरी हो जाएगा इस तरह से याद करेंगे तो आप। तो पेनरी का मतलब गरीबी, क्या हो जाएगा? पॉवर्टी नहीं आएगा एग्जाम में, आपको पता है पॉवर्टी नहीं आएगा, तो क्या आएगा? आएगा एग्जाम में जो वर्ड वो है आपका पेनरी। पेनरी मतलब पॉवर्टी, गरीबी, गरीबी के लिए यूज़ होता है आपका पेनरी। अच्छा वर्ड है, एग्जाम में कई अब पूछा जा चुका है, पेनरी गरीबी, ठीक है। चलिए गरीबी के बाद देखेंगे, क्या देखेंगे हम, देखेंगे अगला वर्ड एफेक्टेशन। एफेक्टेशन, देखिए एफेक्ट माने तो, तो होता है प्रभावित करना, ठीक है, ये एफेक्टेशन है, इसको कहेंगे दिखावा। क्या कहेंगे? आर्टिफिशियलिटी, बनावटीपन। क्या बोलेंगे इसको हम? हम बोलेंगे इसको बनावटीपन, एफेक्टेशन। एफेक्टेशन बनावटीपन, बनावटीपन बताया ना हम आपको कि नेचुरल जो चीज़ ना हो उसको कहेंगे एफेक्टेशन, एफेक्टेशन। अगला है स्टिफिल। स्टिफिल का मतलब बताएं, इसका मतलब होता है गला दबा देना। क्या बोलेंगे इसको? स्मूदर। स्मूदर माने गला दबा देना, किसी चीज़ को बांध लेना, कस के जकड़ लेना, पकड़ लेना, ठीक है, ये होता है स्टिफिल का अर्थ। अगला स्टेलमेट। स्टेलमेट को क्या बोलेंगे? स्टेलमेट का सिनोनिम वो होगा डेडलॉक, जिसके आगे कुछ और रास्ता ना हो, रास्ता बंद होता है ना, जिसे डेडलॉक कहते हैं। डेडलॉक तो सुना भी होगा, स्टेलमेट शायद ना सुना हो आपने, तो स्टेलमेट को समझ लीजिए। स्टेलमेट का मतलब ये होता है कि उसके अंत, अंतिम बिंदु, अंतिम बिंदु जिसके आगे नहीं जा, जाया जा सकता है, ठीक है, स्टेलमेट बराबर डेडलॉक, ये चीज़। अगला है फोर नाइट। फोर नाइट इसका अर्थ, फोर नाइट इसको बोलेंगे जो व्यक्ति देखिए ईमानदार हो और आउटस्पोकन माने स्पष्ट वक्ता हो, उसको को बोलेंगे four, forthright, forthright, honest and जो आउटस्पोकन व्यक्ति को कहेंगे हम फोर राइट। अगला जो वर्ड है एग्जाम में आ चुका है डिस्क्रीट। डिस्क्रीट को क्या बोलेंगे? डिस्क्रीट का सिनोनिम की बात करें तो इसका सिनोनिम क्या होगा बताइए? जो निर्णय लेने की बहुत अच्छी क्षमता हो और जो तीव्र बुद्धि का हो, तो उसको इसके लिए ये शब्द यूज होता है डिस्क्रीट। हम इसमें प्रूडेंट कहेंगे, ठीक है, इंटेलिजेंट नहीं होगा, क्लेवर नहीं होगा। डिस्क्रीट का मतलब अत्यधिक निर्णय लेने की तीव्र क्षमता होना, और बहुत अधिक बुद्धिमान होना, ठीक है। क्लेवर है, इंटेलिजेंट है, इसकी श्रेणी में नहीं आएंगे, ये हैं बिल्कुल बिल्कुल इसके मतलब पास के हैं, लेकिन अगर ये दिया हुआ है डिस्क्रीट का तो प्रूडेंट भी दिया हुआ है, तो आप डिस्क्रीट को लगाएंगे प्रूडेंट में। प्रूडेंट क्या हमने बताया ना, निर्णय लेने की क्षमता बहुत अधिक तीव्र बुद्धि वाला, बुद्धिमान, उसके लिए आएगा ये डिस्क्रीट पर्सनालिटी। डिस्क्रीट पर्सनालिटी है। अब क्लेवर तो साधारण कोई भी हो सकता है, इंटेलिजेंट भी कोई भी हो सकता है, लेकिन ये अनकॉमन लोगों के लिए यूज़ होता है, हाई साउंडिंग वर्ड है डिस्क्रीट। चलिए स्टूडेंट्स, ये इतने वर्ड्स थे। नेक्स्ट सीरीज में हम आपसे को फिर बताएंगे कुछ अच्छे अच्छे वर्ड्स। देखते रहिए हमारी जो हमने आपको वो जो सीरीज जो शुरू की है वोकैब डोज की जो शुरू की है, इस सीरीज़ को देखिए आप, ठीक है, और कैसी लग रही है कमेंट करके बताइए, और जुड़े रहिए हमारे चैनल से। इस तरह से अच्छे अच्छे वर्ड याद कीजिए, एग्ज़ाम में जो आपके मिलेंगे यही सब वर्ड्स आएंगे, और जितना हम कर सकते हैं हेल्प आपकी करेंगे आपके एग्ज़ाम के लिए। बस आप बने रहिए, हमारी मेहनत को सफल बनाइए, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक कमेंट करिए, ठीक है। चलिए फिर मिलेंगे।